साहेबगंज DC रामनिवास यादव अपने दूसरे समन पर भी ED दफ्तर नहीं पहुंचे हैं। अभी लगभग साढ़े बारह बजे का वक्त हो चला है, लेकिन अभी तक जो है डीसी ramnivas yadav ED कार्यालय नहीं पहुंचे हैं। आपको बता दें कि ED ने साहेबगंज डीसी को दूसरा समन भेजा था। पहला समन उनको 6 जनवरी को किया गया था और 11 जनवरी को हाजिर होने को कहा गया था, लेकिन वो हाजिर नहीं हुए थे। वो हाजिर नहीं होने की जो उन्होंने वजह बताई थी, आपको बखूबी पता है कि जिस प्रकार हेमंत की कैबिनेट से एक प्रस्ताव आया था जिसमें कहा गया था कि ED किसी भी अधिकारियों को अगर बुलाती है तो वो के राज्य सरकार से बगैर इजाज़त लिए नहीं जाएंगे। तो यही कारण जो है, यही वजह जो है ramnivas yadav ने ED को बताया था। इसके बाद से फिर से जो है ED 16 जनवरी को दूसरा समन भेजती है और 19 जनवरी जो कि आज का तारीख है, आज हाजिर होने को उनको कहा गया था, लेकिन आज भी जो है ramnivas yadav यहाँ नहीं पहुंचे हैं। आपको बता दें कि ramnivas yadav पर कई आरोप हैं। पहले तो कि 3 जनवरी को जिस तरीके से ED ने ramnivas yadav के साथ कई ठिकानों पर जो है छापेमारी किया था, ramnivas yadav के आवास से जो है 26 गोलियां, 36 लाख कैश और अवैध खनन से जुड़े कई दस्तावेज जो है वो हाथ लगे थे। आपको हम इस वक्त जो है ED daftar के बाहर का ये नज़ारा दिखा रहे हैं। आपके स्क्रीन पर जो विजुअल चल रहा है, देखिए कि किस तरीके से जो है यहाँ पर सुरक्षा के जो है पुख्ता इंतजाम किए जा चुके हैं और सीआरपीएफ के जवानों की जो है तैनाती की गई। इसमें कई चीज़ें हैं गौर गौर करने वाली हैं। शायद साहेब साहेबगंज डीसी को यह लग रहा है कि इससे पहले दो IAS अधिकारियों को ED जेल भेज चुकी है और शायद इसी बात का जो डर है साहेबगंज डीसी जो है ED daftar आने से कतरा रहे हैं या फिर डर रहे हैं। आपको बता दें कि आज से ठीक एक दिन बाद यानी कि कल 20 जनवरी है और कल का दिन भी झारखंड के लिहाज से बहुत ही खास होने वाला है, चूंकि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से ED जो है, ED के अधिकारी पूछताछ करने वाले हैं और उनके आवास पर जाकर के जो है उनसे पूछताछ होनी है। तो बहुत ही बड़ा दिन है, कल का दिन भी है और उसी के लिहाज से जो आप देखिए कि हिनू में जो ED का क्षेत्रीय कार्यालय है उसके बाहर जो है सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम कर दिए गए हैं। सीआरपीएफ के जवान हो चाहे सीआईएसएफ के जवान हो, वो जो है यहाँ पर अभी से ही भेज दिया गया है। आपको बता दें कि जिस प्रकार ED के अधिकारियों पर हमले की जो बात सामने आ रही थी, बाबूलाल मरांडी जो कि bjp के प्रदेश अध्यक्ष है, उन्होंने ये संशय जताया था कि ED के अधिकारियों को झारखंड में खतरा है और उन्होंने बंगाल की तर्ज पर बंगाल में जिस प्रकार ED के अधिकारियों पर हमला हुआ था उसी को जो है उसी का हवाला देते हुए उन्होंने झारखंड में भी जो है ED के अधिकारियों पर हमले की बात कही थी। उसके बाद से जो है लगातार जो है ये बातें जो निकल कर आ रही है। इसके बाद ED ने मुख्य सचिव और डीजीपी को पत्र लिखकर कहा था कि जब वो सीएम से पूछताछ के लिए जाएंगे तो उनको जो है प्रॉपर सुरक्षा व्यवस्था जो है वो मुहैया कराई जाए और उसी को ध्यान में रखते हुए जो है आज ED के बाहर जो है सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। कल जब ED के अधिकारी यहां से निकलेंगे तो उनको प्रॉपर जो है सुरक्षा के जो जवान हैं वो स्क्वाड करके उनको सीएम आवास तक ले जाएंगे। तो अब देखना यह है कि कल जो है क्या कुछ होने वाला है। आज जो है समय साढ़े बारह बज चुका है, लगभग एक बजने को है, लेकिन ramnivas yadav जो हैं वो अब तक यहाँ नहीं पहुंचे। आपको बखूबी पता है कि साहेबगंज में 1250 करोड़ का जो अवैध खनन घोटाला का जो मामला सामने आया था, 3 जनवरी को छापेमारी हुई थी और उसमें जो है जो दस्तावेज ED को हाथ लगे थे उसमें बताया जा रहा था कि लगभग 1250 करोड़ रुपए के जो है साहेबगंज में अवैध खनन हुआ है। उसी को ध्यान में रखकर साहेबगंज डीसी को बार बार समन किया जा रहा था। इसके अलावा साहेबगंज डीसी को इसलिए भी बुलाया जा रहा था कि नींबू पहाड़ पर जो अवैध खनन हुआ था उसके जो मुख्य गवाह थे विजय हांसदा, उसको भी प्रभावित करने के आरोप जो हैं साहेबगंज डीसी पर लगे हैं। तो फिलहाल रांची के ED कार्यालय के बाहर सुरक्षा के जो पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, लेकिन ramnivas yadav अब तक यहां नहीं पहुंचे हैं। अब देखना यह है कि वो ED daftar पहुंचते हैं या नहीं पहुंचते हैं, और अगर पहुंचते हैं तो कब पहुंचते हैं। ED आज के बाद ED का अगला कदम उनके लिए क्या रहेगा, क्या ED फिर से उनको एक बार समन करेगी? आपको बता दें कि मुख्यमंत्री पर जो ED का जो ये कार्रवाई चल रहा है उसके खिलाफ जो है आ, कहीं ना कहीं आदिवासी संगठन में जो है आक्रोश है और आज ही के दिन राजभवन के सामने जो है आदिवासी समाज के आदिवासी संगठन के कई जो है लोग वहां पर जो है राजभवन घेराव कर रहे हैं। मुख्यमंत्री जो मुख्यमंत्री पर जो ED की कार्रवाई चल रही है उसके खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। तो तमाम चीज़ें जो हैं वो अभी झारखंड में चल रहा है। ED की कार्रवाई जो है लगातार बढ़ रही है, ED का शिकंजा जो है धीरे धीरे बढ़ रहा है। कई लोगों को जो है ED सलाखों के पीछे भेज चुकी है। मुख्यमंत्री के जो विधायक प्रतिनिधि है पंकज मिश्रा हो, चाहे छवि रंजन हो या फिर पूजा सिंघल हो, तमाम जो है बड़े-बड़े जो चेहरे हैं वो सलाखों के पीछे हैं। ramnivas yadav जो कि डीसी हैं साहेबगंज के, उनको यह डर है कि इससे पहले भी दो IAS अधिकारियों को जो है ED गिरफ्तार कर चुकी है और यही वजह से जो है शायद वो ED daftar आने से कतरा रहे हैं। फिलहाल ED पर हमारी पूरी नजर बनी हुई है, जो भी अपडेट्स आता है वो हम आप तक पहुंचाएंगे। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe.